Hello foodies, welcome to Rasoi ka Swaad. कैसे हैं आप सब? होप करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। अपना और अपनों का ख्याल रखिए। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। रेसिपी पसंद आए तो लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर करिएगा। आज आप लोगों के लिए लेकर के आई हूँ peanut butter की रेसिपी। कल मैंने सत्तू के लड्डू की जो रेसिपी शेयर की थी उसमें मैंने peanut butter डाला था और बहुत सारे लोगों ने मेरे से पूछा था कि peanut butter आपने घर पे किस तरह से बनाया। और दूसरा ये भी कि मैंने उसमें आप लोगों से प्रॉमिस किया था कि मैं आप लोगों के साथ बहुत जल्दी ही homemade peanut butter की रेसिपी शेयर करूँगी। तो बस वही रेसिपी आप लोगों के लिए आज लेकर के आई हूँ। बहुत ही इजी सी रेसिपी है, कुछ भी नहीं करना है, सिर्फ इसमें हमें मूंगफली की ज़रूरत है और दूसरा हमें कुछ भी नहीं चाहिए। तो हमने एक कप मूंगफली ली है, जो कच्ची वाली मूंगफली होती है। peanut butter बनाते टाइम एक चीज़ का ध्यान रखिएगा कि जो लाल वाली बड़ी वाली साइज़ की मूंगफली आती है वो नहीं लीजिएगा, छोटी वाली जो हल्के कलर की मूंगफली होती है उसी को लीजिएगा। धीमी आंच पे बिल्कुल हमको इसको ड्राई रोस्ट करना है, तेज़ आंच पे रोस्ट नहीं करिएगा। अच्छी तरह से जब वो चिटकने लग जाए और एक अच्छी सी खुशबू आने लग जाए तब अपनी मूंगफली को निकालिएगा, थोड़ा ठंडा करिएगा। किसी भी किचन टॉवल में डाल करके उसको अच्छी तरीके से उसका स्किन निकाल लीजिएगा और उसके बाद एक मिक्सी जार में डाल करके हमको इसको ब्लेंड कर लेना है। थोड़ा थोड़ा रुक रुक करके ब्लेंड करिएगा, एकदम से एक बार ब्लेंड करने के बाद ही आपका butter तैयार नहीं होगा। पहले इस तरीके से एक पाउडर तैयार होगा, फिर धीरे धीरे करके मिक्सी को चलाइएगा। मेरी मिक्सी की जो पावर है वो थोड़ी कम है तो मेरा जो पेस्ट है वो थोड़ा थिक बना है, जो butter बना है वो थोड़ा थिक बना है। आपकी अगर ज़्यादा पावर की हो तो इससे भी जितना मैंने चलाया उसके बाद आप एक स्टेप और उसको चला सकते हैं थोड़ा लिक्विड फॉर्म पाने के लिए। स्क्रैप करते हुए किनारे से स्क्रैप करते हुए बीच में करते जाइएगा और इसको चलाते जाइएगा, थोड़ा रुक रुक के चलाइएगा। फिर से बता रही हूँ कि मिक्सी को लगातार नहीं चलाइएगा, नहीं तो आपकी मिक्सी के जलने का डर रहेगा। थोड़ा सा टाइम टेकिंग होता है, कई बार आपको मिक्सी को चलाना पड़ेगा। पाँच से छः बार चलाने के बाद आपको इस तरीके का butter मिल जाएगा। आ, वैसे तो मैं अपने इसमें peanut butter में कुछ भी नहीं डालती हूँ। अगर आपको चाहिए तो इसमें थोड़ा सा सॉल्ट भी आप डाल सकते हैं, लेकिन मैं इसको प्योर इसी तरीके से रहने देती हूँ। और जितना मैंने बनाया है ये मेरा वन वीक आराम से चल जाता है, क्योंकि मैं लड्डू में या अपने स्मूदी वगैरह में या कभी-कभी सब्जियों में भी इसका यूज़ कर लेती हूँ। और इसको आप फ्रिज में रखिएगा, क्योंकि इसमें हमने कोई भी प्रिजर्वेटिव वगैरह नहीं मिलाया है, कोई केमिकल्स नहीं मिले हैं। ये प्योर peanut butter है, इसमें और कोई भी चीज़ आप देख ली, आपने देखा कि मैंने कुछ भी और एक्स्ट्रा ऐड नहीं किया है। बहुत ही इजी सी रेसिपी होती है। इसी तरीके से फ्रेंड्स आप और भी तरीके के नट्स के butter बना सकते हैं, जैसे आलमंड है या कैश्यू है, इसी तरीके से भून करके आप उनका भी बना सकते हैं। तो होप करती हूँ कि आपको रेसिपी अच्छी लगेगी। फिर मिलती हूँ एक हेल्दी रेसिपी के साथ, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you.